Hello everyone, welcome to Zchem chemistry classes. तो भाई हमारा आ गया है लेक्चर नंबर थर्टीन, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं collision theory. भाई chemical kinetics का जो हम पढ़ रहे हैं इस वक्त, उसका ये लेक्चर नंबर थर्टीन है। मतलब इससे पहले सर बारह लेक्चर हो चुके हैं, जो कि हमने डिटेल वन बाय वन बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट्स के साथ पढ़ा है। आप चाहो तो पूरी प्लेलिस्ट आप शुरुआत से लेक्चर वन से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको स्पेशली यही लेक्चर पढ़ना है तो बिल्कुल पढ़ सकते हैं, ये भी समझ में आएगा। लेकिन अगर आपको कंप्लीट काइनेटिक्स पढ़नी है तो आप बिल्कुल नंबर वन से यानी लेक्चर नंबर वन से स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ढंग से हमने वहां पर सीखा है अपना chemical kinetics. चलिए भाई टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं अपना collision theory के बारे में। बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल्स के साथ और कंसेप्ट्स के साथ पढ़ने वाले हैं हम collision theory. भाई collision theory की बात करें तो सबसे पहले सर हमारे दिमाग में बात ये आती है, collision theory किस चीज के बारे में बताती है, क्या बताती है? सर ये बताती है कोई भी रिएक्शन हो रही होती है उस रिएक्शन का रेट कितना होगा। भाई उस रिएक्शन का रेट कितना होगा, रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में बताती है, उसके रेट कांस्टेंट के बारे में बताती है कि रिएक्शन फास्ट होगी, स्लो होगी, कौन कौन से फैक्टर वहां पर काम करते हैं, ये collision theory बताती है। सर इसके कुछ ना कुछ पोस्टुलेट है। पहली बात तो ये collision theory जो होती है वो हमारी एक बाई मॉलिक्यूलर रिएक्शंस के लिए होती है। किसके लिए होती है भाई? बाई मॉलिक्यूलर रिएक्शंस के लिए। मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये है कि इसमें हमारे दो मॉलिक्यूल आपस में रिएक्शन करेंगे। इतनी बात समझ में आ रही है सर, ठीक है। और क्या है इसके बारे में सर? इसके बारे में ना जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल होते हैं सर, जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल हमारे पास होते हैं, अगर हम बात करें collision theory की, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल क्या होंगे सर? हमें पता है ना, अगर कोई रिएक्शन हो रही है, हमको पता है सर, क्या पता है, अगर कोई रिएक्शन हो रही है तो उसमें क्या होता है हमारे पास सर रिएक्टेंट होते हैं, और रिएक्टेंट रिएक्शन करने के बाद किस में चेंज हो जाते हैं भाई? प्रोडक्ट में चेंज हो जाते हैं। ये तो अपन को पता है ना, बिल्कुल पता है भाई। भाई रिएक्शन किसी कोई भी रिएक्शन होती है हमारे पास क्या होता है, रिएक्टेंट। रिएक्टेंट कन्वर्ट किसमें हो जाता है? प्रोडक्ट में। तो ये जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है ना भाई, collision theory कहती है कि हम इन रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को एज ए हार्ड स्फीयर मान के चलते हैं। क्या मान के चलेंगे? एक हार्ड स्फीयर, मतलब एक ठोस गोले की तरह collision theory ने इसको माना है। सर अगर इसका कंसेप्ट बताऊं, इसका प्रिंसिपल बताऊं ना, बहुत ही मजेदार है collision theory का। collision theory का इतना अच्छा प्रिंसिपल है जिसको अगर आप सुनेंगे तो इजीली बहुत अच्छे ढंग से इसको सीख सकते हैं। कॉलिजन का मतलब जानते हो? कॉलिजन का मतलब होता है भाई, अगर मैं हिंदी में बोलूं तो टक्कर, संघट्ट, टक्कर बोलते हैं इसको, हिंदी में बोलते हैं संघट्ट सिद्धांत। मतलब संघट्ट का मतलब होता है टक्करें। collision theory कहती है भाई अगर रिएक्शन होनी है तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल आपस में टकराएंगे पहले, बिना टकराए तो रिएक्शन हो ही नहीं सकती। जैसे मान लीजिए कोई दो बंदे आपस में, उनमें लड़ाई झगड़ा हो रहा तो आपस में वो टकरा जाए, टकराने के बाद लड़ाई झगड़ा हो, कुछ उसी टाइप से कह रहे हैं। collision theory कहती है सर अगर मान लीजिए एक बंदा इधर से आ रहा है, दूसरा बंदा इधर से आ रहा है, दोनों आपस में आते गए एकदम से टकरा गए, टकरा गए तो उनमें क्या आ जाएगा, गुस्सा आ जाएगा, गुस्सा आ जाएगा, एक दूसरे में माथा बच्ची हो जाएगी ना, आराम से सिर माथा फोड़ ना लेंगे, तो वही चीजें यानी रिएक्शन हो जाएगी। तो हम कहना ये चाह रहे हैं भाई, collision theory का कहने का मतलब केवल एक ही है सर, जितनी ज्यादा टक्करें होती हैं, जितनी ज्यादा टक्करें होंगी रिएक्शन का रेट उतना ही ज्यादा होता है। अब इसके बारे में ना कुछ ना कुछ कंसेप्ट है, कुछ कंडीशंस हैं इसमें भी, वो भी हमें जाननी है। पहली बात तो collision theory हमारी ये कहती है सर, किसी भी रिएक्शन का जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है ना, किसी भी रिएक्शन का जो रेट है, रेट ऑफ रिएक्शन सर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? कॉलिजन फ्रीक्वेंसी के, कॉलिजन फ्रीक्वेंसी के। अब सर बात ये आती है, what is collision frequency? Collision frequency क्या होती है? तो आपने फ्रीक्वेंसी का नाम तो पहले भी सुना होगा, जैसे कि मान लीजिए हम अगर बात करते हैं कॉलिजन फ्रीक्वेंसी क्या है सर, एक सेकंड के अंदर एक निश्चित हम बोल सकते हैं वॉल्यूम के अंदर जितने कॉलिजन्स यानी जितनी टक्करें होती हैं, जितनी टक्करें होती हैं सर उसको कॉलिजन फ्रीक्वेंसी कहते हैं। यानी कि अगर इसकी डेफिनेशन के बारे में बात करना चाहें सर क्या हो जाएगी कॉलिजन फ्रीक्वेंसी, बता सकते हो? बिल्कुल बता सकते हैं, आप लिख सकते हो यहाँ पर कॉलिजन फ्रीक्वेंसी के बारे में हम बात करना sir collision frequency, what is collision frequency. अगर कॉलिजन फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो मैं बोल सकता हूं the number of the number of collisions, number of collisions per second, per second in a certain volume, in a certain volume. भाई किसी सर्टेन वॉल्यूम के अंदर, एक फिक्स वॉल्यूम के अंदर एक सेकंड में होने वाली टक्करों की संख्या कॉलिजन फ्रीक्वेंसी कहलाएगी। भाई सीधी सीधी बात है, मॉलिक्यूल यहाँ पर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल आ रहा है, आपस में टकराएंगे, जितने ज्यादा टकराएंगे उतने ज्यादा प्रोडक्ट बनेगा। तो कॉलिजन collision theory ने तो सीधे सीधे एक चीज बोल दी ना, क्या बोल दी सर, जितनी ज्यादा टक्करें होंगी उतनी ज्यादा उसका रेट होगा। लेकिन एक कंडीशन आ जाती है सर, क्या आ जाती है कि सर वो कहता है कि हर एक टक्कर से प्रोडक्ट नहीं बनता, हर एक टक्कर से प्रोडक्ट नहीं बनता। कहने का मतलब है मान लीजिए एक बंदा इधर से आ रहा है, दूसरा बंदा इधर से आ रहा है, आपस में टकराएंगे, जरूरी थोड़ी लड़ाई हो जाए, जरूरी थोड़ी लड़ाई हो जाए। अगर थोड़ा सा लगा कहेगा चल कोई बात नहीं भाई जा, इसमें कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत तो हो जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए बहुत तेजी आकर भिड़ गए, एक की गलती दूसरे की नहीं है, तो एक जाकर तेजी बढ़ गया तो फिर गुस्सा आएगा, और गुस्सा आएगा तो लड़ाई भी हो जानी है। तो इसका मतलब क्या है कि हर एक टक्कर से लड़ाई नहीं होनी, हर एक कॉलिजन से प्रोडक्ट नहीं बनना, लेकिन कुछ कॉलिजन्स ऐसे होते हैं जो प्रोडक्ट बना देते हैं। भाई उन कॉलिजन्स को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं उन कॉलिजन्स को? उन, उन कॉलिजन्स को बोला जाता है इफेक्टिव कॉलिजन्स। क्या बोलते हैं उनको? इफेक्टिव कॉलिजन्स। अगर आपसे कहा जाता सर इफेक्टिव कॉलिजन्स क्या है, भाई हमने सीधा सीधा जानने के लिए हमने ये बोला है, अगर मान लीजिए आपस में कोई टक्करें हो रही हैं तो हर टक्कर से प्रोडक्ट नहीं बनता है, लेकिन जिन टक्करों से प्रोडक्ट बन रहा है उन टक्करों को यानी कि उन कॉलिजन्स को हम बोलते हैं effective collisions. Sir effective collisions के लिए आपको कुछ ना कुछ कंडीशंस होती हैं जिनमें हमारे पास दो कंडीशन और दोनों कंडीशंस को हमें पढ़ना बहुत जरूरी है कि क्या क्या होता है। यहाँ से थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि हमारा कंसेप्ट क्या कहता है collision theory का। मैंने क्या लिख रखा है, मैंने लिख रखा only those collisions results in product formation in which the colliding molecule satisfied two conditions. केवल वही रिएक्टेंट मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में चेंज हो सकते हैं जो, जो क्या करते हैं दो कंडीशंस के साथ सेटिस्फाई होंगे। और वो दो कंडीशन कौन कौन सी है, पहली है एक्टिवेशन एनर्जी। एक्टिवेशन एनर्जी, भाई कल वाले लेक्चर में भी हमने एक्टिवेशन एनर्जी के बारे में बात की थी, उससे पहले वाले लेक्चर में एक्टिवेशन एनर्जी से बात की थी। और सेकंड है हमारा proper orientation, proper orientation of reactant molecule, reactant molecules. भाई दो कंडीशन अपने पास हैं, एक है हमारे पास एक्टिवेशन एनर्जी और दूसरी है proper orientation of reactant molecule. भाई इसके बारे में ना थोड़ा सा बहुत ही प्यार से समझ लीजिए हम क्या कहना चाह रहे हैं। भाई अगर आपको याद हो, अगर आपको याद हो तो हमने कुछ इस टाइप से ग्राफ बनाया। इधर हमने एनर्जी ली थी, बिल्कुल सही बात है सर। इधर हमने रिएक्शन कोऑर्डिनेट लिया था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हमने यहाँ पर रिएक्शन कोऑर्डिनेट लिया था। हमने कहा था सर रिएक्टेंट की अपनी कुछ ना कुछ एनर्जी होती है, बिल्कुल होती है सर। यहाँ पर ये रिएक्टेंट की एनर्जी थी, प्रोडक्ट की अपनी कोई ना कोई एनर्जी थी, ये हमने प्रोडक्ट की एनर्जी मान ली थी। सर रिएक्टेंट से प्रोडक्ट तक जाने के लिए आपको शुरुआत में कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ती थी, कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ती है। भाई उस एनर्जी को क्या बोला जाता है सर? अगर हम बात करें, ये इतनी रिएक्टेंट की एनर्जी खुद उसके पास थी, लेकिन इसके अलावा, इसके अलावा इतने अमाउंट ऑफ एनर्जी आपको प्रोडक्ट में बदलने के लिए आपको इतनी एनर्जी तो चाहिए ना, और इस एनर्जी को हम बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। क्या बोलते हैं इसको हम? Activation energy. तो कहने का मतलब ये है भाई कि कौन से कॉलिजन्स हमारे इफेक्टिव कॉलिजन्स होंगे, भाई वही कॉलिजन, जाहिर सी बात है एक मॉलिक्यूल इधर से आ रहा दूसरा इधर से आ रहा, आपस में टकराएंगे तो इनकी एनर्जी बढ़ेगी ना, सोचो भाई, मैं इधर से जा रहा हूं, सामने से कोई दूसरा बंदा आ रहा है, आपस में हम टकरा गए, टकराएंगे तो क्या होगा भाई, गुस्सा आएगा, गुस्सा आएगा तो एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी तो भाई अगर हम यहां से देख सकते हैं एनर्जी बढ़ेगी बढ़ेगी बढ़ेगी, अगर इतनी बढ़ गई हम वापस से शांत हो सकते हैं, अगर थोड़ी बहुत चोट लगी कोई दिक्कत नहीं, सह लेंगे, हम कहेंगे भाई कोई बात नहीं, तू जा अपने घर, मैं अपने घर जा रहा हूँ, कुछ नहीं करना, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना। लेकिन अगर मान लीजिए इतनी तेज टक्कर लग जाए कि हमको बहुत तेज गुस्सा आ जाए, और बहुत तेज गुस्सा आ जाएगा तो भाई एनर्जी पीक पॉइंट पे पहुंच जाएगी, उस पीक पॉइंट पर पहुंचने के बाद फिर तो भैया एक ही काम होना है, क्या होना, हाथापाई होनी है, सर माथा फूटना है, मतलब रिएक्शन हो जानी है, प्रोडक्ट बन जाना है। क्या बन जाना भैया, प्रोडक्ट बन जाना है। इसका मतलब क्या है भाई, अगर आपको रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाना है तो कम से कम इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, इसे हम बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। सर इसका मतलब ये है केवल वही टक्कर इफेक्टिव कॉलिजन्स हो सकती हैं जो टक्कर होने के बाद उसके रिएक्टेंट की एनर्जी को एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर एनर्जी दे दे। कहने का मतलब है टक्कर होने के बाद वो जो एनर्जी उसकी बढ़ती है वो एक्टिवेशन एनर्जी या उससे ज्यादा होनी चाहिए, अगर उससे कम हुई तो वो इफेक्टिव कॉलिजन नहीं होगा। सर मुझे पहली बात कुछ ना कुछ समझ में आ रही है कि क्या है। भाई मैं सीधा सीधा समझ गया सर, मेरे को लड़ाई कर कब होगी मेरी लड़ाई, तभी हो सकती है जब मेरी टक्कर हो रही है, तो टक्कर इतनी तेज हो कि मेरा एकदम गुस्सा पीक पॉइंट पे चला जाए और मैं उससे लड़ाई झगड़ा कर डालूं, भाई तभी तो एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है सर, ये चीज मेरी समझ में आ गई। दूसरा क्या है सर, दूसरा है प्रॉपर ओरिएंटेशन। क्या है भाई, proper orientation of the reactant molecule. भाई कहने का मतलब है टक्कर हो रही है या कोई चीज लग रही है तो ऐसी जगह लगे जहां से तगड़ी लड़ाई हो जाए हमारी। मतलब क्या है सर कहने का, सर मतलब ये है कहने का, मान लीजिए देखो दो तरह से है, सामने तुम्हारा कोई बंदा है, है ना, दो बंदे हैं आपस में लड़ रहे हैं, मैं खुद को नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मैं लड़ाई झगड़ा नहीं करता हूँ। दो लोग हैं, एक बंदा इधर है दूसरा बंदा इधर है, आपस में वो लड़ने के लिए आ गए, है ना। तो उसमें से क्या है, अगर मान लीजिए एक बंदा कोई घूंसा या थप्पड़ मारता है तो अगर एक तो मार दे वो पीठ में और एक मार दे गाल पे, कोई फर्क पड़ेगा दोनों में? भाई बहुत फर्क पड़ेगा। पीठ में मार दिया ना कोई दिक्कत नहीं भाई, ठीक है चल, और गाल पे मार दिया तो, और गाल पे मार दिया ना उसने, भाई उसका गुस्सा इतनी तेज जाएगा कि फिर तो बचना मुश्किल है। मतलब भाई बचना क्या, हमारा प्रोडक्ट बनना ही बनना है, फिर तो मतलब ये हो गया है ना। यानी कि हम ये बोल सकते हैं सर प्रॉपर ओरिएंटेशन का भी इफेक्ट पड़ता है कि जो टक्कर हो रही है वो कौन सी जगह हो रही है, ये प्रॉपर ओरिएंटेशन का मतलब है। सर इसको समझ सकते हैं क्या? बिल्कुल समझ सकते हैं। चलिए इसको एक रिएक्शन से समझाने की कोशिश करता हूँ।
इसको एक रिएक्शन से समझाने की कोशिश करता हूँ। एक ऑर्गेनिक की रिएक्शन ले लेता हूँ, जैसे हमारे पास ये है C S three C L या सी एस थ्री बी आर ले लीजिए, C S three B R. बेटा इसकी रिएक्शन हमने करा दी है ओ एच माइनस से। कैसे कराई है? ओ एच माइनस से। रिएक्शन में होता क्या भाई, रिएक्शन में ये होता ओ एच माइनस क्या करता है, बी आर को हटाया खुद जाके लग जाएगा और यहाँ बन जाएगा मेरा C S three O H और प्लस बन जाएगा बी आर. सर अगर मैं इसकी बी आर नेगेटिव निकल जाता, अगर मैं इसकी रिएक्शन मैकेनिज्म की बात करूं तो इसमें क्या होता है, मेरे पास है कार्बन और इससे तीन तो हाइड्रोजन जुड़े, एक दो तीन, एक जुड़ा हुआ है मेरे पास बी आर. रिएक्शन करने वाला कौन है भैया, ओ एच माइनस करने वाला है। मैं एक चीज बता दूं आपको, मैं एक चीज बता दूं आपको, क्या बता दूं भाई, कार्बन में ब्रोमीन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आपको पता होगा, सेमेस्टर फर्स्ट में आपने पढ़ रखा होता है, पहले ही आपने पढ़ रखा होता है। क्या पढ़ा रखा होता, क्या पढ़ा होता है भाई, बी आर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है, कार्बन से ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन बी आर की तरफ जाएंगे। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कौन सा होता है, नेगेटिव, इसलिए सर बी आर पे आ जाएगा नेगेटिव, बिल्कुल सही बात है। तो कार्बन पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आएगा नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। दो रास्ते हैं मेरे पास, दो रास्ते मेरे पास, या तो OH इधर जाके अटैक करे या फिर OH इधर जाके अटैक करे। कब Br को निकाल सकता है, कब Br को निकाल सकता है भाई? एक चीज देखो, क्या नेगेटिव नेगेटिव पे अटैक कर सकता है? Answer is no sir, negative always attack करता है पॉजिटिव पर। सेम चार्ज में तो रिपल्सन होगा ना, वो पास आने ही नहीं देगा, आने नहीं देगा तो सर ये रूट तो कैंसिल हो गया, इस रूट से नहीं जा सकते। यानी कि उसको ओरिएंटेशन, अगर इसको रिएक्शन करनी है, प्रोडक्ट बनाना है, भाई मैं कहता हूँ सर मैं तो यहां से अटैक करूंगा तो रिएक्शन होगी नहीं भाई, उसने क्या पीठ में मार दिया कोई दिक्कत नहीं, नहीं लड़ाई हो सकती, लेकिन अगर उसने गाल पे मारा फिर तो डेफिनेटली लड़ाई होनी होनी है भाई। उसने इसका मतलब है कि इसने पीठ पर मारा है, इसके नहीं होगी रिएक्शन, नहीं होगी। क्यों भाई? माइनस माइनस के पास रिएक्शन नहीं कर पाएगा, ये इस पर टक्कर नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर OH ने अटैक किया भाई पीछे से और पीछे से अटैक करेगा तो Br को क्या कर देगा, यहां से Br को मजबूरन यहां से निकलकर भागना पड़ेगा। और क्या बन जाएगा भैया, यहां से हमारा बन क्या जाएगा, ये सी एस थ्री है भाई, ये सी एस थ्री है, ये OH आके लग जाएगा पीछे की साइड से और Br नेगेटिव मेरा निकल जाएगा बाहर। तो भाई Br के दो रास्ते मैंने बताए, दो रास्ते मैंने बताए कि एक तो ओरिएंटेशन डायरेक्ट यहाँ अटैक कर सकता है या दूसरा पीछे से आके अटैक कर सकता है। तो कौन सा वाला पॉसिबल है भैया, कौन सा वाला पॉसिबल है? पीछे वाला पॉसिबल है। यानी कि रिएक्शन करने के लिए टक्कर भी सही जगह होनी चाहिए। मुझे लगता है आपको ये दोनों कंसेप्ट ना आपको समझ में आ रहे हैं। ये मेन पॉइंट है भाई collision theory का, ये मेन पॉइंट है। दोनों के दोनों जो हमारी कंडीशंस है ना भाई, हमने क्या बोला है, collision theory सीधा सीधा ये बोलती है, collision theory बोलती है भैया जब रिएक्शन होगी तो रिएक्शन डिपेंड करती है रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के बीच में होने वाले कॉलिजन्स पर, उनके बीच में होने वाली टक्करों पर। जितनी ज्यादा टक्करें होंगी रिएक्शन का रेट उतना ज्यादा होगा, लेकिन होने वाली हर एक टक्कर से प्रोडक्ट नहीं बनता।
जिनसे प्रोडक्ट बनता है उनको हम इफेक्टिव कॉलिजन्स कहते हैं। और इफेक्टिव कॉलिजन होने के लिए दो कंडीशन हमारे पास होती हैं। पहली होती है एक्टिवेशन एनर्जी, दूसरा होता है प्रॉपर ओरिएंटेशन। कहने का मतलब टक्कर इतनी तेज होनी चाहिए कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल की एनर्जी एक्टिवेशन एनर्जी तक पहुंच जाए, यानी थ्रेशोल्ड एनर्जी तक पहुंच जाए, जिससे प्रोडक्ट में चेंज हो सके। और दूसरा ये है जो टक्कर हो रही है वो एक प्रॉपर ओरिएंटेशन में होनी चाहिए, यानी जहां पर टक्कर होनी चाहिए वहां हो, अगर दूसरी जगह होती तो रिएक्शन नहीं होगी। उम्मीद करता हूं दोनों चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब मैं बात कर लेता हूं इसके मैथमेटिकल एक्सप्रेशन की। तो भैया मैंने शुरुआत में बता दिया था कि जो collision theory है ये बताते हैं हमारे बाई मॉलिक्यूलर रिएक्शंस के बारे में। भाई बाई मॉलिक्यूलर का मतलब है दो मॉलिक्यूल इसमें रिएक्शन करेंगे, लेकिन कंडीशन सर दो है। क्या दोनों मॉलिक्यूल सेम हो सकते हैं ये दोनों मॉलिक्यूल डिफरेंट होंगे? भाई दोनों कंडीशन हो सकते हैं, दोनों कंडीशन के लिए मैंने फॉर्मूला यहाँ पर लिख रखा है। देखो derivation मैंने कराया नहीं क्योंकि आपके सिलेबस में है नहीं, है ना। जहां पर अगर किसी को प्रॉब्लम आ रही है, किसी को चाहिए सर मेरे को derivation चाहिए चाहिए, तो आप मेरे को बता सकते हो, मैं आपको derivation भी ला के जरूर दूंगा। तो देखिए भाई दो रिएक्शन मैंने यहाँ पर ले रखे हैं, एक में दोनों मॉलिक्यूल सेम ले रखे हैं, एक में मैंने दोनों मॉलिक्यूल डिफरेंट ले रखे हैं। अगर सेम है तो उसका जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है ये है हमारा K is equal to K, K क्या है, रेट कांस्टेंट है रिएक्शन का collision theory के according. K is equal to one upon root two rho N A pi sigma A A square mu bar E की power minus E A by R T. और अगर हम बात करें अगर डिफरेंट आ जाए सर एटम डिफरेंट आ जाए तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन रूट टू को हटा दीजिए, rho N A pi sigma A B square new mu bar E की power minus A by R T. अब इसमें जानने वाली चीज क्या है भाई, मैं आपको बता देता हूँ इसमें जानने वाली चीज क्या है। देखो भाई जानने वाली इसमें चीज है एक तो रो, क्या भाई रो, ये रो क्या होता है, ये होता हमारा ओरिएंटेशन फैक्टर। अभी जो गाल पे लगाया था ना, कौन सी जगह लगाएगा वो चीज ये बताता है, रो बताएगा, है ना। तो ये है हमारा ओरिएंटेशन फैक्टर, तो ये ओरिएंटेशन को डिनोट करता है। उसके बाद एक आता हमारा N A, N A what is N A, N A is Avogadro number, Avogadro number, Avogadro number पता है ना सबको, बिल्कुल पता होता भाई। ये एन ए हो गया एवोगैड्रो नंबर। सर सिग्मा क्या है, सिग्मा, सिग्मा है हमारा collision diameter, collision diameter, collision diameter का मतलब क्या है भाई, जैसे कि अगर मान लीजिए ए ए है दोनों, दोनों क्या है ए, एक ये रहा और दूसरा ये, टकराएंगे तो ऐसे पास में आएंगे ना, तो इन दोनों में इसकी रेडियस ये हो गई, इसकी रेडियस ये हो गई, दोनों की रेडियस निकाल लीजिए, तो जो भी इसकी रेडियस होगी उसको हम दोनों की रेडियस को ऐड कर देंगे तो उसको बोलते हैं हम सिग्मा। ये कॉलिजन डायमीटर हो जाएगा, क्योंकि ए ए तो इसको सिग्मा ए ए से डिनोट करते हैं, तो सिग्मा हो जाएगा कॉलिजन डायमीटर। यहां पर क्या भाई, एक मेरा हो गया ए और दूसरा हो गया मेरा बी, दूसरा हो गया मेरा बी। तो इन दोनों की एक की ये है, दूसरे की ये है, तो दोनों की डायमीटर को जोड़ दो, इसको सिग्मा ए भी बोल देंगे, बस बात ये है। तो दोनों की कॉलिजन डायमीटर को बताता हमारा कौन, सिग्मा, है ना। इसके बाद, इसके बाद क्या बताना भाई, इसके बाद में हमारा mu bar. Mu bar is average speed, average speed. भाई जो मॉलिक्यूल हैं, जो मॉलिक्यूल हैं आपस में रिएक्शन कर रहे हैं, जो मॉलिक्यूल हैं आपस में रिएक्शन कर रहे हैं, उनकी कोई ना कोई तो एवरेज स्पीड होगी, तो म्यू बार उसकी एवरेज स्पीड को बताता है। ई ए क्या है भाई, ई ए आपको पता है, E is activation energy, E A is activation energy, ठीक है ना, एक्टिवेशन एनर्जी, ओके। और इसके बाद अगर हम बात करें, आर आपका गैस कांस्टेंट है ही, और टी आपका टेम्परेचर है, जो आपका किस टेम्परेचर पर रिएक्शन हो रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि भाई collision theory आपको समझ में आई होगी। अगले लेक्चर में, और मुझे लगता है शायद लास्ट लेक्चर होगा जिसमें हम एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स थ्योरी लेके आएंगे। अगर इसके अलावा और भी हमारे टॉपिक है तो हम वो भी ले आएंगे ना। तो मैं एक बार सारी थ्योरी को समराइज कर देता हूँ, क्या होती है हमारी collision theory. तो भाई हमने कहा सर collision theory क्या होती है, collision theory के अकॉर्डिंग जो भी रिएक्शन का प्रोडक्ट बनता है वो डिपेंड करता है उसमें होने वाली कॉलिजन्स पर, यानी टक्करों पर। जितनी ज़्यादा टक्करें होती हैं, जितनी ज़्यादा टक्करें होती हैं, रिएक्शन का प्रोडक्ट उतना ही फास्ट बनता है। हर एक टक्कर से प्रोडक्ट नहीं बनता है, लेकिन जिन टक्करों से प्रोडक्ट बनता है उन्हें हम क्या कहते हैं, इफेक्टिव कॉलिजन्स कहते हैं। इतनी बात समझ में आ रही है? इफेक्टिव कॉलिजन होने के लिए हमारे पास में दो कंडीशंस होती हैं। पहला होता है एक्टिवेशन एनर्जी, यानी जो कॉलिजन हो रहा है उससे इतनी तेज कॉलिजन होना चाहिए कि एक्टिवेशन एनर्जी उसको मिल जाए। दूसरा, जो कॉलिजन हो रहा है वो एक प्रॉपर ओरिएंटेशन में होना चाहिए। बस इतना ही होता है हमारा collision theory के बारे में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, बोल सकते हैं, और लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबको पसंद आए और हमें भी अच्छा लगे पढ़ाने में, ठीक है ना। तो अगले लेक्चर में मिलते हैं। Thanks for watching.